नमस्कार, मैं हूँ शारदा जायसवाल, आप देख रहे हैं IN24news. आइए एक नजर डालते हैं खबर महाराष्ट्र पर। बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे Mumbai की क्राइम ब्रांच की सफलता को लेकर। Mumbai crime branch unit 6 की टीम ने बड़ी कार्रवाई करते हुए एक ऐसे गिरोह का भांडाफोड़ किया है जो फर्जी दस्तावेज बनाकर आरोपियों को जमानत दिलाया करते थे। दरअसल mumbai crime branch को सूचना मिली कि फर्जी दस्तावेज बनाकर आरोपियों को बेल दिलाने का स्कैम किया जा रहा है। गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने अपनी जांच शुरू की तो इस गैंग का पर्दाफाश हो गया। धोखाधड़ी के मामले में Mumbai के अलग-अलग जगहों से 5 आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। क्राइम ब्रांच के अधिकारी द्वारा दी गई जानकारी के मुताबिक यह गैंग फर्जी डॉक्यूमेंट के माध्यम से पैसे लेकर एक ही व्यक्ति को कई फर्जी दस्तावेज के माध्यम से जमींदार बनाकर कोर्ट में पेश करते थे। ये आरोपी एक ही व्यक्ति का फर्जी Aadhaar card, PAN card, ration card, अलग-अलग कंपनियों के आईडी, इसके अलावा बैंक स्लिप और तमाम दस्तावेज बनाया करते थे और फिर इस व्यक्ति को कोर्ट में पेश करते थे। फिलहाल पुलिस ने इन सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है और आगे की जांच शुरू कर दी गई है।
जानकारी की जानकारी मिली थी कि जो जामीनदार जामीनदार रहते हैं, जो अक्यूज रहते हैं, जो जिसको कोर्ट से जामीन मिलने वाला है, वैसे लोगों को बोगस यानी डुप्लीकेट यानी बना यानी बोगस डॉक्यूमेंट बना के बोगस जामीनदार वहाँ पे प्रोड्यूस करके उनको जामीन दिया जा रहा है। ऐसी जो गोपनीय इन्फॉर्मेशन मिली थी उसके आधार पे यूनिट छः के जो सीनियर इंस्पेक्टर है सालुंखे और उनकी टीम ने जो सस्पेक्टेड थे उनके ऊपर रेकी की और उनकी एडिशनल इन्फॉर्मेशन लेके उनके यहाँ पे उन्होंने रेड किया। रेड करने के बाद वहाँ पे हमें duplicate Aadhaar card, PAN card, ration card, salary slip, bank statements और जो बाकी documents है वो हमें वहाँ पे बरामद किए गए हैं। उसके साथ ही साथ हमें डुप्लीकेट स्टैम्प भी वहाँ पे मिले हुए हैं कि जो स्टैम्प के ऊपर से डुप्लीकेट जो डॉक्यूमेंट है उसको ओरिजिनल दिखाने के लिए वो स्टैम्प मार के उनको कोर्ट में प्रोड्यूस करते थे। तो इस केस में हमने अभी तक पाँच लोगों को अरेस्ट किया हुआ है और बाकी भी लोगों के इसमें आ, उनका भी यहाँ पे इसमें इन्वॉल्वमेंट होने की पॉसिबिलिटी है, उसको देखते हुए हम बाकी भी लोगों की हम वेरिफिकेशन कर रहे हैं।